नमस्कार दोस्तों मैं राजकुमार आपकी सेवा में ये लेटर तु गॉट का ये पार्ट वन है और परग्राफ फर्स्ट है तो चलिए शुरू करते हैं The house the only one in the entire valley sat on the crest of a low hill यानि पूरी घाटी में एक मात्र घर था जो निचली पहाडी के शिखर पर इसी था From this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest जिस शिखर पर घर इस्थी था उस शिखर से कोई भी वियक्ती एक नदी को देख सकता था और ripe corn जिसमें full लगे हुए थे उसके field को देख सकता था जो हमेशा ये promise करता था कि फसल अच्छी होगी The only thing the earth needed was a downpour और at least a shower यानि खेत को अगर कोई चीज़ की जरूरत थी तो वह थी मुसलाधार बारिश या फिर कम से कम एक बाच्छार Throughout the morning, Lencho who knew his field intimately had done nothing else but see the sky towards the north east यानि morning के दौरान Lencho जिससे पता था कि उसके खेत को क्या जरूरत थी It means बारिश की जरूरत थी शायद इसलिए उसने आस्मान में north east direction की और लगातार वो देखता रहा So that बारिश होगी Paragraph 2 है Paragraph 2 में क्या कहता है Now we are really going to get some water Woman अब Lencho अपनी वाइफ को कह रहे है कि अब हम वास्तों में कुछ पानी प्राप करने चाह रहे हैं जैसा कि उन्होंने आस्मान में कुछ शेप देखा और उससे लगा कि वारिश होगी शायद इसलिए The woman who was preparing supper replied Yes, God willing मैला जो evening meal बना रही थी उन्होंने उत्तर दिया हाँ यदि इश्वर के इच्छा हुई The older boys were working in the field यानि लेंचों के जो बड़े बेटे थे वो खेतों में काम कर रहे थे While the smaller one were playing near the house छोटे लड़के जो थे वो घर के आसपास ही खेल रहे थे Until the woman called to them all तभी क्या होता है वो मैला जो हती है वो सभी बच्चों को एक साथ बुलाती है Come for dinner और वो कहती है Dinner के लिए आ जाओ It was during the meal that just as लेंचों had predicted Big drops of rain began to fall यानि वो लंच का ही वो दौरान था टाइम था उसी वक्त लेंचों ने ये प्रैडिक्ट की थी भविश्वानी की थी कि शाद बारिश होगी और ऐसा ही कुछ हुआ यानि बारिश की बड़ी बुन्दे गिरने लगे इसमें ये कहा जा रहा है कि जो इनो cloud में यानि cloud में जो mountain के shape बन रहे थे आसमान के north direction में northeast direction में तो उसे आते हुए देखा जा सकता था and the air was fresh and sweet हवा ताजा और sweet थी the man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body इसका मतलब ये हुआ कि वो जो लेंचो था वो बाहर गया बाहर वो गया और कोई दूसरे कारण से नहीं गया वो सिर्फ इसलिए गया ताकि वो बारिश की बुन्दे उसके बौड़ी पे गीरे और वो बारिश की बुन्दे जब गीरे उसके बौड़ी पे तो उसकी feeling जो उत्पन हो तो उसे मैसूस करने के लिए उसे enjoy करने के लिए वो गया था And when he returned, he exclaimed और जब वो बारिश से वो अपने घर लोटा, तो उसने कहा There aren't rain drops falling from the sky यानि बाहर जो बारिश है, it means These aren't rain drops falling from the sky It means बाहर जो आसमान से बारिश हो रही है बारिश के जो बुंदे गिर रहे हैं, वो really में raindrops नहीं है, they are new coins, वे क्या है, new coins है, यहाँ पे new coins इसलिए कह रहे हैं, so that उनकी जो एक wish थी, कि जो उनके जो फसर ready थे, उनको सिर्फ एक, you know, मुसलाधर बारिश की जरूरत थी, और वो बारिश होने लगी थी, तो इस वज़ हैं, कि जो बारिश की बलबड़ी बुंदे हैं, वो 10 cents के ब्रावर हैं, and the little ones are 5, and छोटी-छोटी जो बारिश की बुंदे हैं, वो 5 cents के ब्रावर हैं, अब है paragraph 3, paragraph 3 क्या कहता है, with a satisfied expression, he regarded the field of ripe corn with its flowers dripped in a curtain of rain, जब बारिश होने लगी, बारिश की बड़बड़ी बुंदे गिरने लगे, तो ये काफी खुश हो गया लेंचो, और वो एक satisfied expression के साथ, अपनी जो राइप corn वाली field थी, उसे वो लगा था, देखता रहा, और देखते ही देखते, वो बारिश से उसका जो field of ripe corn था, वो भर गया, but suddenly a strong wind began to blow, and along with rain, very large hail stones began to fall, अभी थोड़ी देर पहले लेंचो बहुत जादा खुश था, क्योंकि बारिश हो रही थी, बारिश की बड़बड़ी बुंदे गिर रहे थे, और चोटी बुंदे भी गिर रहे थे, और इस बड़बड़ी बुंदे और चोटी बुंदे क देख इन्होंने new coins भी कह दिया, लेकिन हुआ अब क्या, अचानक से बहुत तेज हवा चलने लगी, और साथ ही साथ बारिश भी होने लगी, और भी तेज, और ओले भी गिरने शुरू हो गया, इस ट्रोली टीट रिसेंबल new silver coins, यह जो ओले गिर रहे थे, water ice गिर रहे थे, वो कैसे दिखते थे, वो new silver coins के जैसे दिखते थे, the boys exposing themselves to the rain, जो लड़के थे लेंचों के, वो खुद को ऐसा जग जाहिर कर रहे थे, कि वो बारिश में जाना चाह रहे हो, and ran out to collect the frozen pearls, और ऐसा ही हुआ, यानि जो लड़के थे बाहर जाने के इक्छा जता रहे थे, वो बा परग्राफ 4 है, it's really getting bad now, exclaimed the man, यानि लेंचों ने कहा, कि या अब बहुत बुरा हो रहा है, I hope it passes quickly, मुझे आशा है कि बारिश जल्द ही रुक चाहेगी, it did not pass quickly, पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बारिश जल्द नहीं रुकी, For an hour, the hail rained on the house, यानि एक घंटे तक ओले घर के उपर गिरते रहे, the garden, garden में भी गिरते रहे, the hillside, और hillside वाले एरिया में भी गिरते रहे, the corn field, और वो जो ripe corn field जो था, उसमें भी ओले गिरते रहे, on the whole valley, और पूरी तरह से पूरी घाटी में ओले गिरते रहे, The field was white, यानि जो खेट था, ripe corn का, वो पूरी तरह से ओले से ठख चुका था, it means वो white हो चुका था, as if covered with salt, और मानो ऐसा लग रहा था, कि वो salt से ठख ग गया हो, अब है paragraph 5, not a leaf remained on the trees, अवो लेंचो ये fill कर रहे हैं और बोल रहे हैं, कि पेड़ो पर एक पत्ता तक नहीं रहा, the flowers were corn from the plants, पौधों से full सारे नस्ट हो गए, जो ripe corn में लगे हुए थे, the corn was totally destroyed, जो ripe corn था, जो पूरी तरह से fossil ready था, सिर्फ एक मुसला धर बारिश की जरूरत थी, बोल भी पूरा हो गया, लेकिन ये ओले बीच में आ करके, पूरी तरह से नस्ट कर दिया था, लेंचो's soul was filled with sadness, यानि लेंचो की जो आत्मा थी, पूरी तरह से दुख से भर गई थी, when the storm had passed, जब तुफान ये थम गया, रुग गया, he stood in the middle of the field, तो लेंचो ने किया कि अपने खेत के बीचों बीच जाकर ख़ड़ा हो गया, and said to his sons, और वो अपने बेटों से कहा, A plague of locust would have left more than this, उसने ये बताने की कोशिश की है, कि यदि इंसेक्ट भी मेरे फसल में लगे हुए होते, तो शायद इतना बरवाद नहीं करते, और इससे कहीं ज़्यादा बच जाता, The hail has left nothing, यानि ओले ने कुछ भी नहीं छोड़ा, this year we will have no corn, यानि इस वर्ष हमारे पास corn नहीं होगा, Now, paragraph 6, that night was a sorrowful one, it means वह जो रात थी, लेंचों के लिए, दुखत थी, हट ब्रोकन थी, All our work for nothing, it means जो उनका target था, कि फसल अच्छी होगी, जैसा कि मुसलाधार बारिश की जरूवत थी, वो भी होनी शुरू हो गई थी, तो ये ओले गिरने से क्या हुआ, पूरी तरस उनका जो फसल था, राइप कॉर्ण, नस्ट हो चुगा था, इसलिए ये सिंदेंस कहता है, All our work for nothing, यानि हमारा जो काम जो था, वो पूरा नहीं हो पाया, There is no one who can help us, यानि वैसा कोई व्यक्ती नहीं है, जो हमारी मदद कर सकता है, We will all go hungry this year, यानि हम सब इस वर्ष पूरी तरस से भूखे रहेंगे, So thank you so much for watching this video, और story को next video में continue करेंगे, thank you.